हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Aj Ayurveda में। दोस्तों आज हम आपको बताने जा रहे हैं, देखो जिन लोगों को नपुंसकता के साथ साथ ये समस्याएं हैं, क्या-क्या समस्याएं, जैसे कमर दर्द है, घुटनों का दर्द है, शरीर का दर्द है, सर का दर्द है, और जब उठते हैं तो आंखों के आगे अंधेरा आ जाता है, चलते हैं तो आंखों के आगे अंधेरा आ जाता है, इतनी कमजोरी है बहुत ज़्यादा। मतलब आप कुल मिला के धातु रोग के साथ साथ नपुंसकता के साथ साथ आप कमज़ोर बहुत हो गए हैं। तो आपको क्या करना है, बहुत ही आसान सा उपाय है, इतना आसान तो नहीं है जितना मैं बता रहा हूँ, लेकिन आसान उपाय है, बहुत ही अच्छा काम करेगा ये। तो छोटा सा नुस्खा है, वो आपको क्या है वो मैं इधर लिख के भी बता दूंगा आपको, वो सब नोट कर लेना आप। औषधियाँ आप हमसे मंगाना चाहो हमसे भी मिल जाएंगी, और आप पंसारी की दुकान से लेना चाहो तो उधर से भी मिल जाएंगी। क्या-क्या औषधियाँ रहेंगी, क्या-क्या चीज़ें रहेंगी इसमें, वो मैं आपको बता देता हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, देखो एक चैनल है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है मेरा, मिस्टर एजे भैया, तो उस पर थोड़ा बहुत ऐसे ही कर लेते हैं मज़े। तो अगर आप देखना चाहते हो, अच्छी वीडियोस हैं उस पर, और मैं सोच रहा हूँ कुछ अच्छा एक्सपेरिमेंट करके ही डालूंगा उस पर। अभी तो छोटा मोटा चल रहा है, लेकिन आगे कुछ बड़ा करूँगा जो आप लोगों के लिए मोटिवेशनल होगा, आप लोगों के लिए, आप लोग जानोगे उससे कि हाँ कुछ है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है एक वीडियो का, तो वो देख लेना, अगर पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, उससे पहले मैं बता देता हूँ, देखो मेरे पास ये आ, मैंने पहले ही बताया, जैसे कि 49 जड़ी बूटी का तिला है मेरे पास। ये जो तिला है इसको लिंग पर लगाने से आपकी सारी समस्याएं खत्म हो जाती हैं, जितनी भी समस्याएं, ठीक है। अब हम आपको बताते हैं क्या-क्या आपको लेना है, ये जो उपाय है वो आपको कैसे यूज करना है, कैसे आपको तैयार करना है, ठीक है। तो हम आपको बताते हैं। सालम मिश्री, सालम मिश्री लेनी होगी आपको, तोदरी सफ़ेद लेनी पड़ेगी, तोदरी सफ़ेद, कौच के बीज लेने पड़ेंगे आपको, कौच के बीज लेने पड़ेंगे, कौच के बीजों को कूटना पड़ेगा, और इमली के बीज लेने पड़ेंगे आपको, ताल मखाना के बीज लेने पड़ेंगे, सरवाला के बीज लेने पड़ेंगे, सफ़ेद मूसली लेनी पड़ेगी, काली मूसली लेनी पड़ेगी, वहमन सफ़ेद लेना पड़ेगा, सतावर और ढांक, इन दोनों की पत्तियां लेनी पड़ेंगी नरम नरम, ठीक है। फिर से मैं बता देता हूँ, सालम मिश्री लेनी पड़ेगी, तोदरी सफ़ेद लेनी पड़ेगी, कौच के बीज लेने पड़ेंगे, कौच के बीज लेने पड़ेंगे, इमली, इमली के बीज लेने पड़ेंगे आपको, ताल मखाना लेना पड़ेगा, सरवाला के बीज, मूसली सफ़ेद और काली दोनों, बहमन सफ़ेद लेना पड़ेगा, और सतावर और ढाक के पत्ते लेने पड़ेंगे आपको, उनकी पत्तियां नरम नरम, ठीक है। अब इन सब चीज़ों को 50 ग्राम ठीक है, इन सब चीज़ों को 50-50 ग्राम की मात्रा में आपको लेना है। 50-50 ग्राम की मात्रा में सब चीज़ों को लेकर कूट पीस कर इनकी गोलियां बना लो। गोलियां बनाने के बाद अब आप इनको गोलियां आप आ, कैसे बन, ऐसे भी बन जाएंगी, आप इसको पीसोगे तो ये अच्छा अच्छा हो जाएगा, तो आप इस ऐसे भी बना सकते हो। उसके बाद आप गोलियां बनाने के बाद छोटी छोटी गोलियां बना लो, चने से थोड़ी बड़ी बड़ी बनाने के बाद अब आप रोज़ाना इनका सेवन करो, सुबह शाम खाली पेट, खाना खाने से एक डेढ़ घंटा पहले दूध के साथ। तो आपकी जो दर्द की समस्या है पूरे शरीर में वो भी खत्म हो जाएगी, नपुंसकता जो आई हुई है वो भी खत्म हो जाएगी, वीर्य का पतलापन है, धातु पतला है, धातु निकल जाता है जल्दी, शीघ्र पतन होता है, इन सारी समस्याओं से छुटकारा आपको मिल जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना। चलता हूँ, फिर मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक धन्यवाद। ख्याल रखिए अपना, अपने परिवार वालों का, अपने घर वालों का। नमस्कार।